नमस्कार जी मैं आज एक बहुत बड़ा एलान करने जा रहा हूँ जैसा कि सब को पता है कि आमादिय पार्टी सच्चे दिल से इमानदार पार्टी है आमादिय पार्टी एक एंटी करॉप्शन अंदोलन से निकली हुई पार्टी है और आमानी पाटी की दिली और पंजाब की सरकारें तहे दिल से इमानदार सरकारें है हमें एक पैसे की भी हेरा फेरी बरदाश्ट नहीं करेंगे जब मैं पंजाब में चुनाप परचार करता था गाओं गाओं जाता था कस्वों में जाता था तो लोगों के चेहरे पर मैं एक उमीद देखता था लोगों की आँखों में एक उमीद मुझे नजर आती थी कि शायद कोई आएगा जो हमें ब्रिष्टाचार की इस दलदल से बचाएगा जब मेरा नाम मुख्यमंत्री के लिए अनाउंस किया गया तब भी मुझे अर्विंत केजरिवाल जी ने कहा था कि भगवन जो मर्जी हो जाये हमने ब्रिष्टाचार बरदाश्ट नहीं करना मैंने उनको बचन दिया था कि एक पैसे के भी हेरा फेरी बरदाश्ट नहीं करेंगे चाहे वो अपने हो हेरा फेरी करने वाले चाहे बेगाने हो इसी सिलसले में मेरे ध्यान में एक केस आया कि मेरी सरकार का पंजाब सरकार का कैबनेट मंत्री अपने डपार्टमेंट में टेंडर और बाकी खरीद फूर्ट में से एक प्रसेंट कमिशन मांग रहा था तो मैंने उसको गमीरता से लिया यह मामला सिर्फ मेरे पास यह मीडिया के पास इसकी कोई जान करें नहीं विरोधियों के पास इसकी कोई जान करें नहीं मैं चाहता तो इसको दबा सकता था अगर मैं ऐसा करता तो मैं लाखों करोड़ों पंजाबियों का दिल तोड़ता जिन्होंने मुझे पर यकीन किया तो मैं अपनी पार्टी की जो बिचार धारा है उसके भी खिलाब होता और मैं एक्शन लेने जा रहा हूँ उस मंत्री का नाम है डॉक्टर बिजे सिंगला जो के सिहत मंत्री है पंजाब में कैबिनेट में थे जब मैंने उनको ये सबूत दिखाए तो उन्होंने अपना गुना कबूल भी किया तो हम चाहे अपने हो चाहे बेगाने हो जीरो टॉलरेंस है हमारी रिश्वत खोरी के खिलाफ मैं सब को कहना चाहता हूँ कि अब सिस्टम बदल गया है चाहे आप अ अब सिस्टम बदल गया है अब एक रुपए की भी हेरा फेरी नहीं चलेगी हम एक प्रसेंट लोगों का एक प्रसेंट पैसा भी बचाएंगे लोगों की जेबों पर डाका नहीं डलने देंगे और ये इतिहास में दूसरी बार हो रहा है 75 साला इतिहास हो गया देश का अजादी को बाद 75 साल हो गया ये दूसरी बार हो रहा है पहले 2015 में अर्विंद केजरिवाल जी ने अपने फूड स्प्लाई मिनिस्टर को पांक-छै लाकर पर या आडियो पर मांगते हुए उसी आडियो को सुनकर उनको मंत्री मंदल से ब्रखास्त किया और केस CBA को दिया और आज पंजाब सरकार ये फैसला लेने जा रहे हैं कुछ भी पक्षी पार्टियां वाले ये सवाल उठा सकते हैं कि ये देखो दो महिन में ही भगवांतमान की सरकार में एक करप्ट मंत्री पकड़ा गया है मैं उनको ये बताना चाहता हूं कि उस पर एक्षन भी महीं ले रहा हूं इससे पहले कई मुख्य मंत्रियों ने ये कभूल किया था कि मेरे मंत्री मंदल में बहुत से मंत्री जो हैं माफिया से ले रहे हैं और पुलिस का मामला भी पुलिस को उसके खिलाब कारवाई करने के नर्देश भी दे रहे हैं बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके दिल में जिनके दिमाग में ये धारना है कि ये करप्षन का ताना बाना बहुत बढ़ा है ये तूट नहीं पाएगा ये करप्षन ऐसी चलती रहेगी बिलकुल भी ऐसा नहीं है अगर निय सच्ची हो सब कुछ हो सकता है अर्विन केजरिवाल जैसे भारतमा के सपूत हो जोनोंने पार्टी ही एंटी क्रॉप्शन मुव्मेंट से निकल कर बनाई और उनके साथ मेरे जैसे हजारों वतन प्रस्त सिपाही हो त भागत सिंग जी को ये कभी भी चिंता नहीं थी अजादी कैसे आएगी उनको चिंता ये थी कि अजादी के बाद देश कौन से हाथों में जाएगा कई फिर तो नहीं लूट मचेगी लेकिन हम भागत सिंग के सपनों की अजादी को घर-घर तक पहुंचाने के लिए वचन कर रहे हैं कि जितने मर्जी कठे कर लो पैसे हीरे मोती मगर ख्याल इतना रहे कफन पे जेब नहीं होती सब कुछ यहीं रह जाएगा तो क्रॉप्शन फ्री कंट्री बनाना अर्विन के जीरिबाल जी का सपना है और देश को आगे बढ़ाना उनके सभी हजारों लाखों की गिंती में सिपाओं का सबना है इनकलाब जन्दा बाद